साथियों, ये मशीन आलू के पत्ते काटने की मशीन है, जो एलआर आलू होते हैं, जो जल्दी पक जाते हैं और उनके पत्ते हरे रहते हैं। तो ऐसे में किसान साथी पहले इन सब पत्तों को काट कर खेत से बाहर निकालते थे, तो काफ़ी ज़्यादा लेबर भी लगती थी, काफ़ी ज़्यादा समय भी लगता था। तो इसी समस्या को ध्यान में रखते हुए मां उमिया इंजीनियरिंग वर्क्स शाजापुर ने समस्या का समाधान निकाला है कि यहाँ पर ये आलू के पत्ते काटने की मशीन लेकर आए हैं। जैसा कि वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हैं, इस प्रकार से इस पत्ते की बिल्कुल रोटावेटर जिस तरीके से अपनी मिट्टी को चूरा करता है, उस प्रकार से ये मशीन इन पत्तों का चूरा कर कर खेत में ही डाल देती है। तो इसका एक और ये फ़ायदा हो जाता है कि जैसे जो आलू के पत्ते खेत में डालने से ये खेत में सड़ेगा तो खेत में खाद का काम भी करेगा। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं रॉयल किसान और मैं हूं आपका दोस्त शिवराज सिंह। साथ ही वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको इस मशीन के बारे में अधिक से अधिक जानकारी मिल सके। यह मशीन आपको पूरी रोटावेटर पैटर्न पर देखने को मिल जाएगी, जिसमें हेवी गियर बॉक्स लगाया गया है, साथ ही डबल पुल्ली सिस्टम इसमें दिया गया है। मशीन में आपको ये दो टायर देखने को मिल जाएंगे जो इस मशीन को लेवल बनाने में काफ़ी सहायक होते हैं। बहुत सी बार जब टायर नहीं होते थे तो उसमें यह समस्या देखने को मिलती थी, ये जो ब्लेड चलती हैं इसमें लेवल बिगड़ जाता था और ये जो गरड़ होती थी इसको ये ब्लेडें छील देती थी, तो ये एक नुकसान था। तो कंपनी ने इसमें अब टायर भी देने शुरू कर दिए हैं। मशीन में आपको पट्टे के ऊपर ये हेवी ब्लेड देखने को मिल जाएगी जो कि आसानी से इन पत्तों को काटने में सक्षम होती है और काफ़ी हेवी होने के चलते आपको बार-बार इसे बदलने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। यह मशीन 35 एचपी के ट्रैक्टर पर भी आसानी से चल जाएगी। यह मशीन 1200 से 1500 आरपीएम पर चलती है, जिससे जो आलू का सोया हुआ पत्ता रहता है उसको भी आसानी से खींच लेती है और उसका भी चूरा बना देती है। इस मशीन के बारे में अगर आप और अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो आप जो डिस्प्ले पर नंबर दे रखे हैं इनसे संपर्क कर सकते हैं। साथ ही ये मशीन आपको होम डिलीवरी भी उपलब्ध हो जाएगी, पर जो डिलीवरी का चार्ज रहेगा वो एक्स्ट्रा अलग से लगेगा। साथ ही इस मशीन की कीमत के बारे में बात करते हैं तो नवंबर 2023 की मैं कीमत आपको बताने जा रहा हूँ। एक लाख रुपए से लगाकर एक लाख दस हज़ार रुपये तक की कीमत नवंबर 2023 में इस मशीन की, आलू के पत्ते काटने की मशीन की रहेगी। बाकी आपको कैसी लगी ये जानकारी कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा किसान मित्रों। वीडियो को लाइक करिएगा। अगर हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक को फॉलो कीजिए और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि आपको इसी प्रकार से समय समय पर कृषि उपकरण की सारी जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहेगी। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान। और दीपावली का जो पावन पर्व चल रहा है, इसकी आपको हार्दिक ढेरों शुभकामनाएं। माँ लक्ष्मी भगवान श्री सांवलिया सेठ की कृपा दृष्टि सदैव आप पर बने रहे। किसान मित्रों, आपके सदैव अन्न धन के भंडार भरे रहे। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।